नमस्कार, ब्रिलियंट स्टडी पॉइंट्स में आपका स्वागत है। और इस वीडियो में आप क्लास ट्वेल्थ के एक ऐसे क्वेश्चंस इंटीग्रेशन से जो शायद 2025 के लिए संभावित है, वो क्वेश्चंस को देखिए आप। और ये क्वेश्चन सेम टू सेम नहीं आया, मतलब पैटर्न सेम टू सेम रहेगा, ये क्वेश्चंस आना ही आना है, ठीक है। और अदर भी बहुत सारे क्वेश्चंस है जो हमारे तरफ से आपको गेस के रूप में दिया जाता है, क्योंकि अब समय वहीं आ गया है, मार्च में एग्जाम होने वाला है तो दो तीन महीने प्रैक्टिस ही करवाई जाती है। और क्लासेस भी रन हो रहे थे, वो कंप्लीट हो गए हैं कोर्स, अब उसमें केवल रिवाइज करवाया जा रहा है, जिसमें आप शाम को सात बजे लाइव हमसे जुड़कर और अभी इंटीग्रेशन ही चल रहा है उसके डिटेल्स को जान सकते हैं। लेकिन जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस है वीडियो के माध्यम से भी आप पर डे प्राप्त कर सकते हैं, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक शेयर भी कीजिए, अपने दोस्तों से भी सब्सक्राइब करवाइए। और उन गार्जियंस को भी मैं बोल रहा हूँ कि जिनके पास आ, वो अभी स्टडी पीरियड में नहीं है, लेकिन आप अपने अदर बच्चों को सपोर्ट के लिए मेरा सपोर्ट कीजिए, मतलब आप सब्सक्राइब कीजिए, अपने ग्रुप में भेजिए, वो लोग सब्सक्राइब करें, इससे हमारा चैनल्स का ग्रोथ होगा और हम ज़्यादा से ज़्यादा इस पर आएंगे, समय निकालेंगे और हमसे सीखने वाले बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा सीख पाएंगे। तो चलिए आप लोग चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर कीजिए। हम यहाँ बताते हैं कि ये क्वेश्चंस आप रिवाइज करके रख लीजिए, 2025 के लिए संभावित है। ट्वेल्थ क्लास के बच्चे इंटीग्रेशन से है, इसमें हमें इवेल्युएट करना है tan inverse under root one minus sine x और divided by one plus sine x. देखिए जैसे ही इस टाइप्स के ही क्वेश्चंस आपको मिलेंगे, यहाँ tan होगा कि कॉस होगा ये पता नहीं है, कॉस भी हो सकता है, साइन भी हो सकता है, tan भी हो सकता है, लेकिन अंडर जो ये रूट्स है, आ, रूट के अंदर या तो one minus sine one plus cos होगा, आ, साइन होगा, या फिर one minus cos one plus sine होगा, आ, कॉस होगा, या तो ये कॉस वाले होंगे या साइन वाले होंगे। तो सबसे पहले हमें लेना है इसको, we know we have, क्या ले लेंगे, वन माइनस साइन एक्स। अभी इसको हम छोड़ देते हैं, हमारे पास है I is equal to इतना लिखकर छोड़ देते हैं हम, ठीक है। One minus sine divided by one plus sine x, ठीक है। अब एक फॉर्मूला होगा कि sine square x plus cos square x is equal to one, तो यहाँ वन है उसके बदले में हम रखने वाले हैं। और दूसरा formula sine x is equal to two sine x by two cos x by two, इसको हम इसके बदले में रखने वाले हैं। तो चलिए हम इसको रख देते हैं, that is equal to Sine square x by two, क्योंकि एक्स अगर होता है तो एक्स बाई टू भी मतलब एंगल सेम होना चाहिए और उनका स्क्वायर सम वन होता है। तो ये हो जाएगा cos square x by two और यहाँ हो जाएगा minus two sine x by two cos x by two divided by sine square x by two plus cos square x by two plus two sine x by two cos x by two. अब यहाँ पे आप देखिए कि एक फॉर्मूला बन गया ये A square plus B square minus two A B और A square plus B square plus two A B, A plus B the whole square और A minus B the whole square. और देखिए सबसे पहले चीज़ कि हमें टैन के टर्म्स में जाना है तो कॉस को पहले हमें रखना है, तो हम यहाँ लिखेंगे cos cos x by two minus sine x by two the whole square divided by cos x by two plus sine x by two the whole square. जब हमें ये मिल गया तो आई अब हमारा चेंज होगा। क्या चेंज होगा? Therefore I is equal to integration of tan inverse under root cos x by two minus sine x by two divided by cos x by two plus sine x by two, और दोनों का स्क्वायर है तो एक ही स्क्वायर के अंदर कर दिया डी एक्स, ठीक है। अब स्क्वायर है और स्क्वायर रूट्स है तो ये बाहर हो जाएगा, ठीक है। लेकिन बाहर करने से चलिए पहले कर ही देते हैं, उसके बाद उसको फिर से ब्रेक कर देंगे। अब ये मिल जाएगा हमें I is equal to integration of tan inverse x और ये बाहर हो गया cos x by two minus sine x by two divided by cos x by two plus sine x by two, ठीक है। अब ये देखिए इसमें हम क्या करेंगे, एक्स बाई टू से सबको डिवाइड कर देंगे तो यहाँ टर्म्स हमारा हो जाएगा integration tan inverse Cos x by two divided by cos x by two minus sine x by two divided by cos x by two और whole divided by cos x by two by cos x by two और plus sine x by two divided by cos x by two. ठीक है, अब थोड़ा आगे बढ़ते हैं और ये देखते हैं कि आप देखेंगे यहाँ पे ये दोनों कैंसिल्ड आउट हो गया और हमारे पास आई क्या बच गया, तो I is equal to integration of tan inverse one minus tan x by two divided by one plus tan x by two, क्योंकि यहाँ ये कट गया तो वन वन हो गया और साइन बाई कॉस सेम अगर उनके एंगल हो तो वो टेन हो जाता है। ये हो गया। अब यहाँ पे एक और चीज़ हमें जानना है कि we have to tan pi by four is equal to one. और ये तो हमें पता है, लेकिन हमें इस्तेमाल कैसे करना है यहाँ प्रेजेंस ऑफ माइंड्स का लेना है, क्योंकि वन यहाँ भी है, वन यहाँ पे भी है, तो ये कैसे हमें समझ में आएगा कि कहाँ हम क्या लगाएं, तो हमारे पास फॉर्मूला याद होना चाहिए। और फॉर्मूला ये है कि tan A plus B is equal to tan A minus B is equal to tan A minus tan B divided by one plus tan A tan B. तो हमें ये ऊपर वाले में इस वन के जगह पे ये लगाना है, लेकिन नीचे वाले में यहाँ जो tan एक्स बाई टू है यहाँ एक वन भी मल्टीप्लाइड है। ठीक है, तो अब हम यहीं पे लगाएंगे और ये लगाएंगे I is equal to हो जाएगा integration of tan inverse tan pi by four minus tan x by two divided by one plus tan pi by four और tan एक्स बाई टू। इस वन के लिए हमने टेन पाई का, अ, टेन पाई बाई फोर का इस्तेमाल किया और यहाँ पे इस वन के लिए टेन पाई बाई फोर इस्तेमाल किया। अब ये टेन, अ, ये पाई बाई फोर को ए और एक्स बाई टू को बी मान लें तो ये हो गया टेन ए माइनस बी, और ये डी एक्स छूटते जा रहा है, इसको आप छोड़ोगे नहीं, नहीं तो ये गलत हो जाएगा डी एक्स। ठीक है, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब देखिए हम लोग पहुंच गए हैं कहाँ पे, आंसर्स के करीब में। अब ये क्या हो जाएगा कि अब तो इस सब्सटीट्यूशन से हम कर लेंगे tan A minus Tan A minus B is equal to क्या होता है, तो tan A minus tan B divided by one plus tan A tan B. अब यहाँ पे सब्सटीट्यूट करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, I is equal to integration tan inverse, यहाँ पे हो जाएगा tan pi by four minus x by two d x, ये हो गया, ठीक है। और <coughs> एक और फॉर्मूले पे चले आए इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री में, तो tan inverse tan x that is equal to x, और ये केवल टेन के लिए नहीं, किसी भी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो के लिए हो जाएगा, चाहे वो टेन हो साइन हो, अगर एक रेगुलर हो और एक इनवर्स हो, तो चाहे वो ब्रैकेट के अंदर इनवर्स हो चाहे बाहर इनवर्स हो, एक रेगुलर और एक इनवर्स दोनों कैंसिल्ड आउट हो जाते हैं, केवल एंगल रह जाता है। तो एक्स हो गया। अब यहाँ पे उसी फार्मूले के हिसाब से ये जो फार्मूला हम यूज़ किए हैं, तो इस फार्मूले के हिसाब से अब यहाँ पे हमारे पास tan इनवर्स और tan रेगुलर दोनों कैंसिल हो गए, हमारे पास रह गया केवल एंगल। तो आई क्या हो गया, integration of pi by four minus x by two d x, और इसको हम आ, क्या करते हैं, अब सेपरेट कर देते हैं। यहाँ से तो आपको पता ही है क्या करना है, I is equal to integration of ये पाई बाई फोर हो जाएगा बाहर क्योंकि ये कांस्टेंट है, और केवल डी एक्स रह जाएगा यहाँ पे, और माइनस इंटीग्रेशन ऑफ एक्स और वन बाई टू बाहर हो जाएगा डी एक्स। अब इसको इंटीग्रेट कर देते हैं, that gives I is equal to pi by four x, क्योंकि डी एक्स का हो जाएगा एक्स, और minus one by two into x का पावर वन है तो ये ऐड हो जाएगा one plus one divided by one plus one, और चूंकि ये इनडिफिनिट है इसलिए ये कैंसिल आउट हो जाएगा। इसको सॉल्व कर देंगे तो ये हो जाएगा pi by four x minus one by two into x square by two plus c. तब हमारा ऑप्शंस आ चुका है, और वो ऑप्शंस क्या होगा, therefore integration of tan inverse tan under root one minus sine x divided by one plus sine x D x is equal to pi by four x minus x square by four plus c, और ये आपका आंसर हो जाएगा। ये हो गया आंसर्स। तो गाइज यदि आप चाहते हैं कि ट्वेल्थ के जो प्रैक्टिस है हमारे साथ किया जाए तो आप इस चैनल्स को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। शेयर करके अपने दोस्तों से भी सब्सक्राइब करवाएं और हमारे साथ जुड़े, कमेंट्स करें। अगर आपके पास कोई क्वेश्चन ऐसा है तो, या फिर आप हमारे साथ, अ, प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो अपना टॉपिक बताएं। अभी आपको बता दें कि शाम को सात बजे आपको लाइव में इंटीग्रेशन से पढ़ाया जा रहा है, जिसमें अभी टॉपिक चल रहा है इंटीग्रेशन बाय सब्स्टिट्यूशंस। तो आप उससे जुड़ना चाहें, एन सी ई आर टी से वहाँ चल रहा है। आप दूसरे बुक से प्रैक्टिस करते हैं तो उस बुक के रेफरेंस में हमें कमेंट्स करें और अपने, अ, जो प्रैक्टिस है उसको स्ट्रॉन्ग करें। मैं चाहता हूँ कि ट्वेल्थ में आपके मैथ के जो नंबर्स है वो नाइन्टी प्लस हो। तो चलिए आप लाइव सब्सक्राइब शेयर कीजिए, हमारे साथ जुड़िए, आपकी जो प्रॉब्लम हो हम तक पहुंचाइए, अन्यथा हमारे साथ जुड़िए। जितने भी वी आई पीज क्वेश्चंस है जो आपके, अ, एग्ज़ाम्स के लिए संभावित हो सकते हैं twenty twenty, अ, two thousand twenty five के लिए, वो मैं लेकर आऊँगा। आपके पास होगा, आप भेजेंगे, उसको भी मैं पूरे थॉट्स के साथ डिस्क्राइब करूँगा। तो चलिए मैं ये आशा करूँगा कि आप लाइव सब्सक्राइब शेयर करेंगे और दबा के करेंगे, इसी इंतज़ार में कि आप हमसे कब जुड़ते हैं, कितनी मात्रा में जुड़ते हैं। आप सबका धन्यवाद करते हुए वीडियो यहीं रुकते हैं। Thank you, जय हिंद।